नमस्कार तुछस्तों, आज हम देखेंगे एक, what is the codingnetor, codignetor क्या है, शच्छेट है सबसे पहले हम तो codignetor website पर गहता है, वो, bignetor यह उसकी official website codignetor.com ठीक है, तो क्या है codignetor, कौन सा framework है, क्या use करते हैं, कोडिंग नेटर यह MVC पैटर्न प्रेमवर्श यह What is the MVC? MVC क्या होता है? MVC is Model, View and Controller होता है Model means उसके अंदर SQL और Database Related Queries होती है View क्या होता है? View में Bootstrap, CSS, HTML जो user को दिखता है और user interface जो भी है वो सब Views में होता है Controller क्या होता है? Controller यह दोनों को जुड़े रखता है और उसमें हम लोग Business Logics लिखता है जैसे कि मानलो, user आया User में Views में कुछ Input डाला वो Input Controller के पास आता है Controller वो Model के पास भेशता है Model कुछ Query बनाके Database में Search करके Results लेके आता है वही Results हम वापस Controller में लेके आने के बाद Business Logic लिखता है उसके accordingly जो चीज़े हमें चाहिए वो Display करते Views में यह होता है MVC ठीक है? तो अभी हम देखेंगे कि Codingator क्यों यूज करना है Codingator यह Lightweight है और इसमें हम अच्छे अच्छे Websites बना सकते हैं इसके लिए और इसका documentation बहुत अच्छे है तो latest जो Codingator है version 4 उसे हम देखेंगे तो यहाँ पर Codingator 4 है तो हम Download पर क्लिक करते हैं और इसे Simply Download कर लेता है ठीक है यह तो हो गया Download इसे हम Extract करते हैं तो मैं मेरे Download में आया Simply इसको Extract कर रहा हूं ठीक है? तो यह हो गया Extract तो similar way है Linux और Macbook में Codingator को Download करने का और Extract करने का ठीक है तो अब यह थोड़ा सा टाइम लेगा तो आगे आने वाले वीडियो में हम देखेंगे कि Codingator में कुन से कुन से टाइप के फोल्डर होते हैं कुन से कुन से टाइप के फाइल से होते हैं जो हम यूज कर सकते हैं और क्यूज करना चाहिए और Crude Operations बनाएंगे और कुछ एक और दुसरी एकद दुसरी website बना लेंगे using the bootstrap और कि यह आल्मोस्ट खतम होने के लिए रहे हैं ठीक है यह खतम हो गया तो इसके अंदर जाता हूं में इस फोल्डर के अंदर यह सब कॉपी कर लेता हूं में सारे के सारे और आपके बास जो भी आपने जैंप और वैंप जो भी यूज़ कर रहे हूं उसके अंदर जाके http-docs में मेरा http-docs से मेरे http-docs में आँगा आपका सब्सक्राइब वैंप है तो आपको www में याना है तो यहाँ पे एक सिंप्ली पोल्डर क्रेट करते हैं और इसके अंदर आके में पेस्ट कर देगा है ठीक है पेस्ट कर लेंगा तो यहाँ पेस्ट कर लिए अभी सिंप्ली हम जाते हैं ब्राउजर में और यहाँ पे टाइप कर लेते हैं अधार लोकल होस्ट और सिय्थए पर इंटर लेते हैं सो यहाँ पे सब फायस और प्वाहिडर दिख रहा है तो हमें पप्लिक प्रिपंगर करने हैं और यहाँ पे रन हो गया है कोडीनेटर 203.6 यह लेटेस्ट हैं सो यह तरीका होता है इंस्टॉल करने का डाउनलोड करने का इंस्टॉल करने का और रहन करने का अगर आपको कुछ क्वेशन्स है तो आप कमेंट में लिख सकते हूं और वीडियो के आंग तक बने रहने के लिए धन्यवाद थैंक्यू सो मच